राम राम किसान भाइयों। किसान भाइयों, मैं आपको इस समय ठंडी के मौसम में काले दाग धब्बे के बारे में बताएँगे, चाहे वो आलू की फसल हो या अन्य कोई फसल हो। आप देखते हैं कि यदि ठंडी के मौसम में ये समस्या अधिकतर होती तो है ज़रूर, लेकिन जब बरसात होने लगती है तो ये समस्या और गंभीर होने लगती है। यदि आपकी फ़सलें सुरक्षित हैं और उसमें काले दाग धब्बे नहीं हैं तो आप इसके लिए कौन सी दवा का उपयोग करें कि जिससे आपकी फ़सलों में काले दाग धब्बे का प्रकोप ना हो, चाहे वो सेब हो, मटर की फ़सल हो या फूल की फ़सल हो या लौकी की फ़सल हो, कद्दू की फ़सल हो या अन्य कोई फ़सलें हों जिनकी पत्तियों पर काले दाग धब्बे का बहुत ज़्यादा ही प्रकोप होता है। उसमें आप सर्वप्रथम तो डाइथेन एम पैंतालीस, जो कि मैनकोजेब पचहत्तर परसेंट डब्ल्यू पी पाया जाता है, इसका चार से पाँच ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से घोल बनाकर प्रत्येक हफ़्ते धुलाई करें, स्प्रे करें, छिड़काव करें। उसके बाद में यदि आपको मैनकोजेब एम पैंतालीस नहीं मिल पाता है <clears throat> या मान लीजिए इससे ये काले दाग धब्बे नहीं कंट्रोल हो पा रहे हैं तो आप यूपीएल कंपनी का साफ़ ले लें और उसका मात्रा जो है तीन से चार ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से घोल बनाकर छिड़काव करें, स्प्रे करें। यदि इससे भी नहीं आपकी ये समस्या हल पा रही है, हल हो पा रही है तो आप इसके बाद में आप जो है अदामा कंपनी का जो कि मीराडोर के नाम से आती है, उसको आप एक एमएल प्रति लीटर के हिसाब से घोल बनाकर छिड़काव करें तो काले दाग धब्बे की समस्या से आप निजात पा सकते हैं। किसान भाइयों, यदि यह समस्या खासकर फूलों में, जैसे गुलाब का फूल है या गेंदे का फूल है, चाहे वो पीला हो, नारंगी हो, यदि ऐसी समस्या हो रही है तो किसान भाइयों आप बासफ कंपनी का जो कि मेरीवान के नाम से आता है, किसान भाइयों एक एमएल प्रति लीटर के हिसाब से घोल बनाकर छिड़काव करें तो आपके चाहे फूल की पखड़ियों पर हैं या फूल के पौधों की पत्तियों पर काले दाग धब्बे हैं जो कि आपको दिखाई दे रहे हैं, स्पष्ट रूप से काले धब्बे दिखाई दे रहे हैं। यदि आप इसका उपयोग करते हैं, जब भी आप इन दवाइयों का उपयोग करें तो दो बार आवश्यक रूप से एक एक हफ्ते पर ज़रूर करें। इससे आप इस समस्या से निजात पा सकते हैं जो कि काले दाग धब्बे की बहुत ही अचूक दवा है। धन्यवाद किसान भाइयों।